धरती के दक्षिणी ध्रुव से लगे एंटार्क्टिका महाद्वीप के पश्चिमी हिस्से में बर्फ का एक महाकाय पर्वत रिकॉर्ड तेजी से पिघल रहा है। पिघलने की इसकी रफ्तार साढ़े पांच हजार साल में सबसे तेज है। इसका नाम थ्वाइटस ग्लेशियर है, लेकिन इसे Doomsday Glacier यानी कयामत के दिन का ग्लेशियर भी कहा जाता है। वैज्ञानिकों के ताजा अध्ययन से पता चला है कि ग्लेशियर के पिघल जाने पर भविष्य में समुद्र का जलस्तर करीब दो से दस फुट तक बढ़ सकता है, जो दुनिया में तबाही ला सकता है। थ्वाइटस ग्लेशियर का आकार अमेरिका के फ्लोरिडा के बराबर है।
बता दें कि अंटार्कटिका में बर्फ ही बर्फ है। इसका अट्ठानवे फीसदी भाग औसतन एक दशमलव छह किलोमीटर मोटी बर्फ से ढका है। यहाँ लोग बसने के लिए नहीं आते हैं। आमतौर पर यहाँ विभिन्न रिसर्च इंस्टीट्यूट के वैज्ञानिक अपने खोज कार्य के लिए पहुंचते हैं। इतनी बर्फ वाले हिस्से के विशालकाय पर्वत के पिघलने से शोधार्थियों में चिंता है। 2019 के आखिर और 2020 की शुरुआत में करीब छह हफ्तों के दरमियान अंटार्कटिका में कॉर्नल यूनिवर्सिटी के वैज्ञानिक ब्रिटनी श्मिट की अगुवाई में अमेरिका और ब्रिटेन के तेरह वैज्ञानिकों की एक टीम ने अंतर्राष्ट्रीय थ्वाइटस ग्लेशियर सहयोग कार्यक्रम के रूप में एक बड़ा फील्ड कैंपेन चलाया। इस दौरान एक अंडर वाटर रोबोट वाहन आइस फिन के जरिए ग्लेशियर के उन हिस्सों तक वैज्ञानिक पहुंचे जहां हर साल टनों बर्फ पिघलकर समुद्र में गिरती है। इस शोध के संबंध में 15 फरवरी को नेचर जर्नल में दो अध्ययन प्रकाशित किए गए। इनमें बताया गया कि ग्लेशियर की ढाल के रूप में काम करने वाली बर्फीली चट्टान के नीचे मौजूद गर्म पानी इसके सबसे कमजोर हिस्सों में पहुंचकर उन्हें नुकसान पहुंचा रहा है। ग्लेशियर के हिस्सों की सुरक्षा इसकी बर्फ की चट्टान करती है, जो कि समुद्र की सतह को छूती है। ये चट्टान बचाने वाली ढाल के रूप में है। ये ग्लेशियर को जमीन पर बनाए रखने और समुद्र के जल स्तर में इजाफे के लिए अहम रक्षा प्रदान करती है। चिंता का कारण ये है कि समुद्र के गर्म होते ही बर्फ की चट्टान कमजोर पड़ने लगती है। वैज्ञानिकों का अनुमान है कि थ्वाइटस के पूरे पतन से समुद्र का जल स्तर दो फीट यानी सत्तर सेंटीमीटर से ज्यादा बढ़ सकता है, जो दुनिया भर के तटीय इलाकों को तबाह करने के लिए काफी होगा। वहीं थ्वाइटस पश्चिम अंटार्कटिका में आसपास की बर्फ के लिए प्राकृतिक बांध की तरह की काम कर रहा है। वैज्ञानिकों का मानना है कि अगर थ्वाइटस पूरी तरह से ढह गए तो वैश्विक समुद्र का स्तर आखिरकार करीब दस फीट बढ़ जाएगा।